आज के इस वीडियो में हम लोग BCom Part-1 Exam के इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट के चैप्टर 2, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट के चैप्टर 2 Theory of Demand के बहुत ही महत्वपूर्ण 40 या 50 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे। ठीक है, इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर को दोनों लैंग्वेजेस में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, है ना, अच्छे से लगभग कहा जा सकता है 70 या 80 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखे थे। और आज हम लोग इसी का इकोनॉमिक्स का ही दूसरा चैप्टर Theory of Demand के करीब 45 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे और फिर नेक्स्ट वीडियो में भी हम लोग 45 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे। दो वीडियो के माध्यम से इस चैप्टर के Theory of Demand चैप्टर के सभी महत्वपूर्ण या सभी इंपॉर्टेंट जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनने वाले हैं ना, उन सभी को देख लेंगे। ज़्यादा सवाल होंगे तो एग्जाम में आने का चांस रहता है, ठीक है, जिस वजह से हम लोग 70-80 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे चैप्टर 2 से, Theory of Demand से। ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने 1 से लेकर 45 तक के बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव सवाल को देख लिए हुए हैं, है ना। आज हम लोग 45 से आगे करीब 50 या 45 और भी बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव सवालों को देखेंगे। ठीक है, तो 46वां सवाल है, मांग नियम लागू होने के लिए ऑप्शन ए आय के वितरण में परिवर्तन होना आवश्यक है, या ऑप्शन बी आय के वितरण में परिवर्तन नहीं होना चाहिए, या ऑप्शन सी आय का केंद्रीकरण होना चाहिए, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी आय के वितरण में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। सैंतालीसवां सवाल, प्रतिष्ठा रक्षक वस्तुओं के साथ मांग का नियम ऑप्शन ए लागू होता है, ऑप्शन बी लागू नहीं होता है, या ऑप्शन सी अप्रभावित रहता है, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी लागू नहीं होता है। अड़तालीसवां सवाल, मांग के नियम का प्रभावपूर्ण ढंग से लागू होने के लिए नए आविष्कारकों का होना आवश्यक है, या ऑप्शन बी आवश्यक नहीं है, या ऑप्शन सी मान्यताओं का उल्लंघन है, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी मान्यताओं का उल्लंघन है। उनचासवां सवाल, भविष्य में किसी वस्तु के दुर्लभ होने की आकांक्षा होने पर मांग का नियम लागू होता है, लागू नहीं होता है, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी लागू नहीं होता है। पचासवां सवाल, निम्न कोटि की वस्तुओं के साथ मांग का नियम लागू नहीं होता है, या ऑप्शन बी लागू होता है, या ऑप्शन सी ए और बी दोनों, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए लागू नहीं होता। इक्यावनवा सवाल, मांग तालिका आधार होती है, मांग तालिका आधार होती है मांग के नियम का, ऑप्शन बी सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम का, या ऑप्शन सी मांग वक्र का, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी मांग वक्र का। बावनवा सवाल, यदि पूरक वस्तु के मूल्य में कमी आती है तो वस्तु की मांग बढ़ती है या घटती है, या ऑप्शन सी स्थिर रहती है, या ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए बढ़ती है। तिरपनवा सवाल, मांग की लोच मापने के लिए प्रतिशत या अनुपातिक रीति का प्रतिपादन किसने किया? ऑप्शन ए मार्शल ने, ऑप्शन बी फ्लक्स ने, या ऑप्शन सी हिक्स ने, या ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी फ्लक्स ने। चौवनवा सवाल, मूल्य वृद्धि में मूल्य वृद्धि से गिफिन वस्तुओं की मांग बढ़ती है या ऑप्शन बी घटती जा रही घटती जाती है, या ऑप्शन सी स्थिर रहती है, या ऑप्शन डी अस्थिर हो जाती है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए बढ़ जाती है। सवाल क्या था? मूल्य वृद्धि से गिफिन वस्तुओं की मांग, तो इस सवाल का सही जवाब क्या था? ऑप्शन ए बढ़ जाती है। पचपनवा सवाल, उपभोक्ता की सर्वाधिक संतुष्टि के लिए ऑप्शन ए वस्तु की सीमांत उपयोगिता उसके मूल्य के समान होनी चाहिए, या ऑप्शन बी वस्तु की सीमांत उपयोगिता उसके मूल्य से अधिक होनी चाहिए, या ऑप्शन सी सीमांत उपयोगिता और मूल्य का कोई संबंध नहीं है, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए वस्तु की सीमांत उपयोगिता उसके मूल्य के समान होनी चाहिए। छप्पनवा सवाल, किसी सामान्य वस्तु के मांग का वक्र की ढाल होती है? ऑप्शन ए ऋणात्मक, ऑप्शन बी धनात्मक, या ऑप्शन सी शून्य, या ऑप्शन डी अपरिभाषित। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए धनात्मक। संतावनवा सवाल, पूर्वी पूर्ति है क्या है? पूर्ति स्वयं मांग की सृजन करता है, यह किसने कहा? ठीक है, पूर्ति स्वयं मांग की सृजन करता है, यह किसने कहा? ऑप्शन ए जेबी से, option B J K Mehta, option C Hansen, या ऑप्शन डी कुरिहारा। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए जेबी से ने कहा। अंठावनवा सवाल, एक वस्तु की मांग वक्र तथा पूर्ति वक्र दोनों बाईं ओर समान रूप से खिसकती है तो साम्य कीमत क्या होगा? ऑप्शन ए घटेगी, ऑप्शन बी बढ़ेगी, ऑप्शन सी घटेगी या बढ़ेगी, या ऑप्शन डी न तो घटेगी न बढ़ेगी। इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी सही होगा, न तो घटेगी और न बढ़ेगी। उनसठवां सवाल, निम्नलिखित में से कौन मांग की लोच की प्रभाव मांग की लोच को प्रभावित करता है? ऑप्शन ए वस्तु की प्रकृति, ऑप्शन बी वस्तु का विविध उपयोग, या ऑप्शन सी समय तत्व, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, इनमें से सभी। ठीक है, तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। सवाल क्या था? निम्न में से कौन मांग की लोच को प्रभावित करता है? तो इनमें से सभी, वस्तु की प्रकृति, वस्तु का विधि उपयोग और समय तत्व, ये सभी प्रभावित करता है।
साठवां सवाल, मांग वक्र नीचे झुकती है बाईं से दाईं ओर, बाईं ओर, सीधे या कोई नहीं? तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए दाईं ओर। इकसठवां सवाल, मांग की लोच मापने के लिए प्रतिशत या अनुपातिक रीति का प्रतिपादन किसने किया? Option A Flux, option A Marshall, option B Flux, option C Hicks या ऑप्शन डी रविंस। तो इस सवाल का जवाब आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। बासठवां सवाल, किसी वस्तु की कीमत मांग और पूर्ति द्वारा निर्धारित होता है, यह किसका कथन है? Option A Jevons, option B Walras या ऑप्शन सी मार्शल या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। इस सवाल का जवाब आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा। सवाल क्या है, किसी वस्तु की कीमत मांग और पूर्ति द्वारा निर्धारित होता है। तो इस सवाल का जवाब आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा। सवाल नंबर 62 और ए बी सी डी जो हैगा आप लिख दीजिएगा, ठीक है। तिरसठवां सवाल, बिक्री की बिक्री की गई इकाइयों में जैसे जैसे वृद्धि होती है वैसे वैसे औसत आय बढ़ती है या ऑप्शन बी घटती है या ऑप्शन सी स्थिर रहती है या ऑप्शन डी तीव्र गति से बढ़ती है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी घटती है। चौंसठवां सवाल, बिक्री की बिक्री की गई इकाइयों में जैसे जैसे वृद्धि होती है वैसे वैसे सीमांत आय घटती है, स्थिर रहती है, बढ़ती है या तीव्र गति से बढ़ती है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए घटती है, ठीक है। बासठवां का सही जवाब क्या है हम बता देते हैं, ठीक है। बासठवां सवाल क्या था, किसी वस्तु की कीम किसी वस्तु की कीमत मांग और पूर्ति द्वारा निर्धारित होती है, यह कथन किसका है? तो ऑप्शन सी सही होगा, मार्शल का, ठीक है। तो बासठ का ऑप्शन सी सही होगा, ठीक है। पैंसठवां सवाल, न्यून मांग की स्थिति में पैंसठवां सवाल क्या है, न्यून मांग की स्थिति से उबरने के लिए उपाय है। ऑप्शन ए साख में वृद्धि, ऑप्शन बी घाटे का बजट, ऑप्शन सी निवेश में प्रोत्साहन या ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी निवेश को प्रोत्साहन। छियासठवां सवाल, वस्तु के मूल्य में प्रति वस्तु के मूल्य में परिवर्तन से उसकी मांग में जो विपरीत परिवर्तन होता है उसे कहते हैं। ऑप्शन ए मांग की लोच, ऑप्शन बी मांग का नियम, ऑप्शन सी ए और दोनों, ए और बी दोनों या ऑप्शन डी निम्नलिखित में कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी मांग का नियम। सड़सठवां सवाल, वस्तु के मूल्य में परिवर्तन से उसकी मांग में जिस दर अनुपात से परिवर्तन जिस दर या अनुपात में परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए मांग की लोच, ऑप्शन बी मांग का नियम, ऑप्शन सी ए और बी दोनों या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए मांग की लोच। सवाल क्या था, वस्तु के मूल्य में परिवर्तन से उसकी मांग में जिस दर या अनुपात में परिवर्तन होता है उसे मांग की लोच कहते हैं। अड़सठवां सवाल, किसी वस्तु के मूल्य में परिवर्तन परिवर्तन से मांग में जो परिवर्तन होता है उसे कहते हैं। सवाल क्या है, किसी वस्तु के मूल्य में परिवर्तन से मांग में जो परिवर्तन होता है उसे कहते हैं मांग की मूल्य लोच, या ऑप्शन बी मांग की आय लोच, या ऑप्शन सी मांग की आरी लोच, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए मांग की मूल्य लोच। उनसठ उनहत्तरवां सवाल, उपभोक्ता की आय में परिवर्तन होने से वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होता है उसे कहते हैं ऑप्शन ए मांग की मूल्य लोच, ऑप्शन बी मांग की आरी लोच, ऑप्शन सी मांग की आय लोच, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी मांग की आय लोच। सत्तरवां सवाल, मांग की आय लोच हो सकती है ऑप्शन ए धनात्मक, ऑप्शन बी ऋणात्मक, ऑप्शन सी शून्य, या ऑप्शन डी सभी। तो आप लोग कमेंट कीजिए तो क्या होगा इसका सही जवाब। मांग की आय लोच हो सकती है क्या? धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य, सभी। तो सत्तर का सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। ठीक है, इकहत्तरवां सवाल, जब आय में परिवर्तन तथा मांग में परिवर्तन एक ही दिशा में हो तो उसे कहेंगे, क्या कहेंगे? ऑप्शन ए धनात्मक आय लोच, ऑप्शन बी शून्य आय लोच, ऑप्शन सी ऋणात्मक आय लोच, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए धनात्मक आय लोच। बहत्तरवां सवाल, जब आय में परिवर्तन तथा मांग में परिवर्तन विपरीत दिशा में हो तो उसे कहेंगे ऑप्शन ए ऋणात्मक आय लोच, ऑप्शन बी धनात्मक आय लोच, ऑप्शन सी शून्य आय लोच, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए ऋणात्मक आय लोच। ठीक है, तिहत्तरवां सवाल, जब आय में परिवर्तन के साथ मांग में कुछ भी परिवर्तन नहीं हो तो उसे कहेंगे ऑप्शन ए मांग की आड़ी लोच, ऑप्शन बी मांग की सामान्य लोच, ऑप्शन सी मांग की शून्य आय लोच, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी मांग की शून्य आय लोच। ठीक है, चलिए अब हम लोग देखते हैं आगे चौहत्तरवां सवाल, जब किसी जब किसी एक वस्तु की मांग में परिवर्तन किसी दूसरे वस्तु के मूल्य में परिवर्तन से होता है तो उसे कहते हैं क्या? ऑप्शन ए मांग की आय लोच, ऑप्शन बी मांग की मूल्य लोच, या ऑप्शन सी मांग की आड़ी लोच, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी मांग की आड़ी लोच। ठीक है, इसको आप अच्छे से यूट्यूब वीडियो में या अपने सर से अच्छे से समझ लीजिएगा, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। ठीक है, ये क्या है? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये टेस्ट कहा जा सकता है या रिवीजन है, या कहा जा सकता है जो लोग नहीं पढ़े हैं, जो लोग नहीं क्लास किए हैं, उसको इसको अच्छे से रट लें, क्योंकि यहाँ पे क्या है, टेस्ट है। नॉर्मली आपको अच्छे से क्या कर, क्या कहा जा सकता है, एक के सेलेक्टिव क्वेश्चंस मिल रहे हैं जिसको आप टेस्ट के रूप में ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे डीप में पढ़ाया नहीं जा रहा है, जस्ट आपको एक क्वेश्चन से दिया जा रहा है ताकि आपका रिवाइज या कहा जा सकता है टेस्ट के रूप में हो जाए। ठीक है, और डायरेक्टली आपको दिख रहा है तो इसका आंसर पता चल ही रहा है, है ना, तो अच्छे से इसको याद कर लीजिएगा ताकि आपको डायरेक्टली एग्जाम में इससे मदद मिल जाए और मिलेगा ही। ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन है तो एग्जाम में इसी में से आएंगे। ठीक है, ये चैप्टर सेकेंड चैप्टर है। ठीक है, चलिए तो आगे हम लोग देखते हैं पचहत्तरवां सवाल, जब किसी वस्तु के मूल्य में परिवर्तन की तुलना में मांग में अधिक परिवर्तन होगा तो उसे कहेंगे option A E greater than one, option B E equal to one, या option C E smaller than one, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा option A E greater than one. ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। ठीक है, निम्नलिखित तत्वों में से किनसे मांग की लोच प्रभावित होती है? ऑप्शन ए वस्तु की प्रकृति, ऑप्शन बी पूरक वस्तुओं की मांग, या ऑप्शन सी उपभोक्ता की आय, या ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। उम्मीद करते हैं सभी आपको अच्छा लगा होगा, इससे आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा पहुंचा होगा। ठीक है, चलिए एक टेस्ट है, कितना नंबर आपको आया ज़रूर आपको कमेंट कीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चैप्टर हम लोग अब देखेंगे प्रोडक्शन। ठीक है, तो ये तीसरा चैप्टर है इकोनॉमिक्स का। ठीक है, तो इसमें भी करीब हम लोग सत्तर या अस्सी सवालों को देखेंगे दो वीडियो के माध्यम से, ताकि वीडियो लंबा ना हो, आप अच्छे से उसको, है ना, दो भागों में है तो आप अच्छे से दो टाइम में इसको अच्छे से देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए उम्मीद करते हैं ये सभी आपको अच्छे लग रहे होंगे, है ना। इसी तरह इसी तरह के वीडियो एग्ज़ाम से जुड़े, बोर्ड एग्ज़ाम से जुड़े, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ामों के लिए, है ना, अच्छे अच्छे टॉपिक्स पे एक्सप्लेन करके भी वीडियो अपलोड की जाती है बढ़िया से। ये अभी एग्ज़ाम है तो कहा जा सकता है एक टेस्ट लिया जा रहा है इसका और आंसर ये बताया जा रहा है। ठीक है, चलिए इन सभी को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बजा दीजिएगा ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें आपको मिल जाए। And thank you so much for watching this video.